Hey guys, welcome to World Affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. नाउ हाल ही में आपने ऐसे आर्टिकल्स देखे होंगे, फॉर एग्जांपल ये एक आर्टिकल है द टाइम्स ऑफ India का। यहाँ पर लिखा है कि iran ने वार्निंग दी है India को कि Israel कोशिश करेगा कि हमारे Relations खराब हो जाएं। Iran warns against efforts to destabilize ties with India. और ये सब कुछ कनेक्टेड है israel embassy के बाहर हुए बॉम्ब ब्लास्ट से। आपको याद होगा कि कुछ हफ्ते पहले न्यू दिल्ली में एक बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था इजरायली एम्बेसी के बाहर। अब उस पर अभी भी जांच पड़ताल चल रही है कि ये बॉम्ब ब्लास्ट किया किसने था। अभी के लिए अगर हम देखें तो India में एनआईए और Israel की मोसाद दोनों मिलकर इन्वेस्टिगेशन कर रही है कि ये बॉम्ब ब्लास्ट किसने किया होगा। और जो सबूत अभी के लिए इकट्ठा हुए हैं उसमें एक ही नाम सामने आ रहा है, iran का, कि iran के जो रेवोल्यूशनरी गार्ड्स हैं उन्होंने Israel को टारगेट करने के लिए यहाँ पर इनकी एम्बेसी के सामने एक बॉम्ब ब्लास्ट किया था। iran ने इसके रिस्पॉन्स में यहाँ पर सिंपली ये कहा है कि थर्ड पार्टी कंट्रीज, ऑब्वियसली इस केस में Israel, ये कोशिश कर रही हैं कि India और iran के Relations खराब हो जाएं ताकि इन द फ्यूचर दोनों कंट्रीज प्रॉपरली ट्रेड ना कर पाएं। अब यहाँ पे आप पूछ सकते हैं कि क्या Israel की मोसाद और India की एनआईए ने अपनी इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट कर ली है, क्या इसकी एक रिपोर्ट सामने आ चुकी है? तो इसका आंसर है नहीं। मगर रिपोर्ट सामने आने से पहले भी काफ़ी बार जो ऑफिशियल्स होते हैं, जो ऑफिसर्स होते हैं दोनों साइड्स के, वो मीडिया से कुछ बातचीत करते हैं। तो हाल ही में देखो कई ऑफिशियल्स ने यह स्टेटमेंट दी है कि iran ने गाइड किया था इजरायली एम्बेसी का blast through a local module, और इसमें इनका मेन टारगेट था Israel. ये आज के समय इंटरनेशनली हर जगह Israel को टारगेट कर रहे हैं, तो इन्होंने India में भी देखा कि यहाँ पे मौका है और इन्होंने इनकी एम्बेसी के सामने एक बॉम्ब ब्लास्ट कर दिया। और ये बॉम्ब ब्लास्ट iran ने करवाया कैसे है? देखो पहले यहाँ पे बात आ रही थी कि कोई टेररिस्ट आउटफिट है, मगर अब यहाँ पे धीरे धीरे लगातार एक ही नाम सामने आ रहा है, कुद्स फोर्स का, क्यू यू डी एस फोर्स। यहाँ पे आप देखोगे Iran Quds force behind Israeli embassy blast in Delhi. अब ये कुद्स फोर्स क्या है? जिस तरीके से Israel का मोसाद है उसी तरीके से iran का है कुद्स फोर्स। ये one of the five branches है इनके रेवोल्यूशनरी गार्ड की। आपको पता होगा iran की जो पूरी मिलिट्री है उसमें इनकी आर्मी है, आर्मी में भी इनके बेस्ट ऑफ द बेस्ट जो सोल्जर्स होते हैं वो जाते हैं इनके रेवोल्यूशनरी गार्ड में, इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड कोर। और इस कोर में भी पांच आपको मिलेगी ब्रांचेस, उसमें से कहा जाता है कि सबसे ज़्यादा सीक्रेटिव और सबसे ज़्यादा इफेक्टिव है कुद्स फोर्स। इनका मेन फोकस रहता है अनकन्वेंशनल वॉरफेयर और इंटेलिजेंस ऑपरेशंस पर। और हालांकि ये लोग मोसाद की तरह इतने फेमस हैं नहीं, India में हम देखते हैं मोसाद को हम थोड़ा सा ग्लैमराइज भी करते हैं, काफ़ी उस पर वीडियोस बनती है कि मोसाद ये है, मोसाद ने ये कर दिया। मगर कुद्स फोर्स के बारे में भी आप पढ़ोगे किताबें और यूएस प्रेसिडेंट्स ने इन द पास्ट क्या कहा है इसके बारे में, तो ये लोग भी काफ़ी इफेक्टिव हैं और काफ़ी हद तक कैपेबल है कि India जैसे देश में भी आराम से ये एक बॉम्ब ब्लास्ट करवा दे किसी वीआईपी इलाके में भी। और शायद आपको ये जान के हैरानी होगी, मगर यूएसए ने कुद्स फोर्स को डिक्लेयर कर रखा है एक F T O. F T O मतलब फॉरेन टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन। इनके हिसाब से कुद्स फोर्स दुनिया भर में वेरियस जो आतंकवादी संगठन है, इवन अलकायदा, उनको काफ़ी सपोर्ट करता है और इसलिए यूएस ने पूरी कोशिश करी है कि इनको कहीं से भी इंटरनेशनल फाइनेंसिंग ना मिल पाए। अब यहाँ पे आप पूछ सकते हैं, ठीक है, तो यूएस ने इनकी फाइनेंसिंग रोकने के लिए इनको एफटीओ घोषित कर दिया, तो ये खुद को फंड कैसे करते हैं? iran में तो ऑफकोर्स सैलरी मिल जाएगी, मगर इनका काम सिंस इंटरनेशनल ज़्यादा है तो ये फंडिंग कहाँ से रिसीव करते हैं? तो यहाँ पर देखो काफ़ी बार नाम आया है चाइना का। यहाँ पे आप देखोगे रोटर्स की रिपोर्ट है 2014 की कि काफ़ी बार iran यूज़ करता है चाइना के सरकारी बैंक्स को to transfer funds to Quds link companies. जो भी कुद्स फोर्स की कंपनीज हैं, जो इनकी एजेंसीज हैं, जो इराक में काम कर रही हैं, हिजबुल्लाह के साथ काम कर रही है, चाइना बहुत ही बड़े स्केल पर उनको फंडिंग प्रोवाइड करता है अपने सरकारी बैंकों से। और ना सिर्फ फंडिंग, एक्चुअली मेरा ये मानना है कि India में हम लोग काफ़ी बार ये बात एक्नॉलेज करते नहीं है कि चाइना के रिलेशंस आज के समय ना सिर्फ पाकिस्तान, इवन iran के साथ कितने ज़रा स्ट्रांग है। जब कसीम सुलेमानी को यूएस और Israel ने असैसिनेट किया था इराक में, उस वक्त चाइना ओपनली सपोर्ट में आया था iran के, और इन्होंने ये कहा था कि यूएस को अपनी पावर का अब्यूज नहीं करना चाहिए। और ऑलमोस्ट उस टाइम यूएस को वार्निंग भी दी थी कि लगातार यूएस ज़्यादा अग्रेसिव हो रहा है टुवर्ड्स iran. और ये सब ऑफकोर्स चाइना कर रहा है क्योंकि iran में इनके लॉन्ग टर्म बहुत बड़े प्लान्स हैं। इन्होंने हाल ही में ये भी अनाउंस किया है कि ये 400 बिलियन डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट करेंगे। तो कुद्स फोर्स का एक बहुत ही बड़ा फाइनेंसर है चाइना। और एक बात नोट करने वाली ये भी है कि ऐसा नहीं है कि 2021 में पहली बार कुद्स फोर्स का नाम आ रहा है India में एक टेररिस्ट अटैक में। इससे पहले आप अगर जाओ तो 2012 में भी कुद्स फोर्स पे आरोप ये लगे थे कि इन्होंने इजरायली एम्बेसी जो है India में उसके बाहर किया था एक बॉम्ब ब्लास्ट। Now again आप नोटिस करेंगे कि कुद्स फोर्स India में भी ज़्यादा कुछ बड़ा भी अटैक करते नहीं है अगेंस्ट इंडियंस, ये लोग ज़्यादातर फोकस करते हैं on Israeli embassy in India. और देखो iran और iran की जो कुद्स फोर्स है उस पर ज़्यादा आरोप यहाँ पे इसलिए भी लग रहा है इस वक्त क्योंकि जब से जो बाइडेन पावर में आए हैं iran ने ऑलमोस्ट लगातार एक ऑफेंसिव अटैक स्टार्ट कर दिया है Israel के अगेंस्ट। इस पर मैं ऑलरेडी कुछ वीडियोस बना चुका हूँ। हाल ही में आपको पता होगा कि iran ने किया है एक environmental attack on Israel. Basically एक शिप थी जिसमें क्रूड ऑयल और टार था, ये ले गए इसको Israel के कोस्ट के करीब और वहां पे ये सब लीक कर दिया। Israel ने ओपनली इसके अगेंस्ट कंप्लेन करी है और ये भी कहा है कि ये iran का एक एनवायरमेंटल अटैक है on the country of Israel. इसके अलावा भी आप अगर देखो तो हाल ही में Israel का एक टैंकर था near the Gulf of Oman, उसको भी अटैक किया iran ने। तो जब से जो बाइडेन पावर में आए हैं ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं iran को एक फ्री पास मिल गया है कि यूएस ज़्यादा इंटरवेंशन करेगा नहीं Israel और iran के बीच में। इसका मतलब ये नहीं है कि जो बाइडन एंटी Israel हैं, वो बस डोनाल्ड ट्रंप की तरह इतने इंटरेस्टेड नहीं है Israel को प्रोटेक्ट करने में। ना ये तो हमने बात करी है इन दोनों कंट्रीज़ की, India का यहाँ पे इम्पैक्ट क्या आता है? देखो ये सब हमको देखना होगा, एक ऐसे टाइम में हो रहा है जब India को iran की आवश्यकता है। ये बात हमको भूलनी नहीं चाहिए कि इन द फ्यूचर हम बहुत ही बड़े स्केल पर iran से क्रूड ऑयल परचेज करेंगे, क्योंकि क्रूड ऑयल के दाम अभी के लिए लगातार बढ़ते जा रहे हैं। They are over seventy dollars per barrel. हमको उम्मीद थी कि सऊदी अरेबिया जो प्रोडक्शन है ऑयल की ये बढ़ाएगा ताकि डिमांड सप्लाई में कुछ संतुलन आए और क्रूड ऑयल वापस 50-60 डॉलर के आसपास पहुंच जाए। मगर सिंस ऐसा हो नहीं रहा, India ने ओपनली यहाँ पर हिंट दिया है यूएस को कि बहुत ही जल्द हम iran और वेनेजुएला से ऑयल परचेज करना स्टार्ट कर देंगे। अब यहाँ पे ये भी एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है, कई रिपोर्ट सामने आई है कि पिछले एक साल में पेंडेमिक के दौरान चाइना ने रिकॉर्ड ऑयल परचेज किया है iran से, ऑफ कोर्स इनडायरेक्ट तरीके से। अब जिस तरीके से चाइना आज भी iran का ऑयल परचेज कर रहा है, ऑब्वियसली India भी इसको देखेगा। और अगर इन द फ्यूचर यूएस कोई सैंक्शन इंपोज नहीं करता चाइना पर, I am sure India भी कहेगा ठीक है तो हम भी इनडायरेक्ट तरीके से iran से ऑयल परचेज करना स्टार्ट कर देंगे, क्योंकि कोई पॉइंट नहीं है यहाँ पे कि अगर चाइना इस तरीके से ऑयल परचेज कर रहा है, सबको पता है कि परचेज कर रहा है इनडायरेक्ट तरीके से, तो हम भी परचेज क्यों नहीं कर सकते। तो iran की जो नीड है हमारे लिए बढ़ने वाली है, और Israel को आप अगर देखो तो वो भी हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और in the future Israel internationally और ज़्यादा आइसोलेटेड भी फील करेगा अंडर द बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन। तो हमको बहुत ही केयरफुली यहाँ पे नेविगेट करना होगा, ऑलमोस्ट बैलेंस करना होगा Israel और iran के Relations, और कोशिश यहाँ पर यह करनी होगी कि इस बॉम्ब ब्लास्ट के केस में हमारे Relations ना Israel ना iran के साथ ज़्यादा ख़राब हो। और फाइनली यहाँ पे मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा कि आपके हिसाब से India की पोजीशन क्या होनी चाहिए इन द फ्यूचर, क्योंकि बहुत ही जल्द इस पर रिपोर्ट आएगी, ये इशू बढ़ेगा, ये अभी ऐसा नहीं है कि इशू दब जाएगा। जब इसकी ऑफिशियल रिपोर्ट सामने आएगी, अगर मान लो मोसाद ने यहाँ पे नाम लगा दिया iran का, तो ये काफ़ी बड़ा एक इशू बनेगा इंटरनेशनली। तो यहाँ पे मैं जानना चाहूँगा आपके हिसाब से कि India की, अ, पोजीशन क्या होनी चाहिए, शुड वी फेवर Israel और iran? लिखिएगा इसके बारे में इन द कमेंट सेक्शन। और फाइनली यहाँ पे मैं ये ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे एसएससी हो, बैंक, रेलवेज, यूपीपीएससी, एमपीपीएससी, आप परचेज कर सकते हैं Unacademy के कोर्सेज। सिंपली Unacademy की वेबसाइट पे जाओ या फिर ऐप पर क्लिक करो अपने कोर्स पर और यहाँ पर यूज़ करो PD10 और ये होगा आपका discounted price after using the code PD10। So use the code and save money. तो ये है अंत इस वीडियो का। Thank you for listening and as always God bless you all.